असलाम अलेकूं मिवर्स आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं औरेंज करश से बनने वाला बहुत ही जबर्दसा जूस अगर आप इस फ्लेवर को ट्राइ करना चाहते हैं तो ज़रूर ट्राइ करें बिलकुल फ्रेश औरेंज का जूस लगता है औरेंज करश से बनने वाला जूस पीने में बहुत ही मस्यदा लगता है तो फिर चलिए इसको हम बनाना स्टार्ट करते है तो यहाँ पर हमालास का औरेंज करश ली हैं आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं सबसे पहले खाली जट लेंगे और इसमें डालेंगे रूम टेमपरिचर पानी एक गिलास हम इसमें नॉर्मल पानी डाल दी हैं अब इसमें डालेंगे दो टीस्पून सबसे की बीच यानि के बेसिल सीट इसे तुक मलंगा भी कहते हैं इसका सबसे की बीच को किसी भी जूस या फी शर्बत में डाल के बना सकते हैं अगर आप डालना नहीं चाहते हैं तो आप इसकी भी कर सकते हैं कुछी दर बाद ये बहुत ही अच्छी से भीग चाते हैं और अब इसमें डालेंगे शुगर जितने ग्लास आप जूस बना रहे हैं यानि कि आपको जितना मीठा पस्टाने उसके साबते शुगर आट करें और शुगर आपने डॉर्मल पानी में ही डाल के मिक्स करना है ठंडर पानी में शुगर जल्दी से मिक्स नहीं होती है आप यहाँ पर इसका पॉर्डर बना की भी डाल सकते है और अब डालेंगे औरेंज करेश तो यहाँ पर औरेंज की बहुत ही बहतरीन सी महेकारी है जब भी आप इस जूस को बनाएंगे तो यह लगता ही ने कि आपने शू करेश से बनाया है बिल्कुल फ्रेश औरेंज से निकालावा जूस लगता है आप जितना फ्लेवर चाहते हैं उसके साबसे करेश हैट करें अगर आप इसे ज्यादा डाल की बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा यह बनेगा करेश अलड़ी मीठा होता है तो आप इसमें शूकर की कौन्टिटी थोड़ी सी कम ही रखना है तो यहाँ पर हम ठंडा पानी डाल की इसको अच्छे से मिक्स कर रहे है अब इसमें जाएंगे थोड़े से S-Cube अगर आपकी पास फ्रेश औरेंज अवेलिबल ही तो आप इसमें औरेंज के स्लाइज भी डाल सकते हैं और भी अच्छा इसका लूक आएगा S-Cube डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ग्लास में जाएंगे थोड़े से S-Cube आप यहाँ पर पूदीने के पत्या मी डाल सकते हैं इसके बाद डालेंगे जूस इस औरेंज करसे से बहुत से रेसिपीस बनाते हैं मिल शेक ही या फीजरी शर्बत अगर आप सारे रेसिपीस देखना चाहते हैं आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे जरूर देखियेगा तो यहाँ पर बहुत ही बेहचरीन और मस्यदार औरेंज करस का जूस बनके तयार हो चुका है पीने में बहुत ही मस्यदार लगता है आप इसको जरूर ट्राइ करें और इससे इन्जॉई करें वीडियो पसंद आये तुसको लाइक, कमेंट, शेर करें चैनल पर न्यू है तुसको सबस्क्राइब करना बिलकुल भी ना भूले थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो